नमस्कार सखी लोगार आज सब लोगन का अबरे भोजपूरी सखी चानल में बहुत बहुत स्वाधन बाद आज हम बनाए जाते हैं चना दाल और नारियल का चटनी जों डोसा और इटली के साथ खाय में बहुते बढ़ियां लगे ले पिछले हफता हम डोसा का रेसिपी आप लोगे साथ शेयर कर ले रहनी हैं तो आज हम चटनी का रेसिपी आप लोगे साथ शेयर करते हैं और ये पर रख देव एक फ्राइपेन, आप लोग कढाई भी रख सकी लाँ, और ये में सब चना दाल के डाल देव, और एकदम आज की धीमी करके भूनब, हलकी आज पर, चना दाल का चटनी बनाओ के लिए जब आप चना दाल भूनब, तो बहुत ध्यान देव, कि आज थो आज पर हम, तीन लाल मिर्च, और लसुन का कुछ कली, और फिर से गयास की कर देथे हैं, चालू, और एमें, धीमी आज पर हम, तीन लाल मिर्च, और लसुन का कुछ कली, डाल देथे, जतना हमके आउशक्ता है, और मिर्च, आपके जतना आउशक्ता हो के सौध के अनुसार डाले, हमके तीखा कम पसंदा, तो हम तीन मिर्च ढल लएं, आपके ज्यादा Has, ज्यादा चैना ज्यादा डाल लिएं, और एक रलका-रलका भूने, जैसे य Mutter के लेसुन पर हलकी चित्ती आवे लगे तो समझ जाएं कि लेसुन भून के एकदम तैयार होगा ला तो यहां पर हम लोग अभी लेसुन और मीच भून के लगबक तैयार हो गई ला तब ग्यास के कर देखें बंद और जोन इसामगरी यह भूनल के कटोरी में निकालके रख आधा गंटा हो गला चना दाल फूल गए लिया और एक अब मिक्सी के जार में डाल के हम बाकी सांग मगरी डाल के पीस ले जोन हम लोग लाल मिर्च भून ले रनिये जा और लासून वोकर साथ एक इंच अद्रक कर टुकडा भी रख लें एसे चटनी का स्वाथ और बढ़िया आई और स्वाथ के अनुसार नमक डाल दें और पानी में पहले से आधा गलास आवशक्ता हो तो थोड़ा सौव डाल दें तो पहली बार में थोड़ा कमे पानी डाल के पीस ही तो चना दल थोड़ा अच्छी पीस जाए और देखें पहली बार में चना दाल हमार बढ़िया ना पीस ले तो में थोड़ा सा ओर आधा गलास पानी डाल के एंपीस लें अभी दुबारा मर्द चना दाल बढ़िया पीस के तयार हो गई लिया परी थोड़ा सा एकर पेस्ट गाढ़ा हा सुखी यह चटनी तो जो मिक्सी में हम लोगे चना दाल लगा लिया उमें पानी डाल के चटनी में मिला देवे के तो इसे चटनी थोड़ी से पतली भी हो ज और यह चना दल का चटनी तयार है बस नरील के बनाओ के 크ी बनावों यहांपर ले लेखने कि फोड़ द्रह द्रहा है है एक इंच अध्रक टुकड़ा है कुछ लेसून के कलिया है Radu Hari przest अब अबने पसंद के अनुसार और ती का पसंद होता और तीषप advoc ich cara fr Sh & major ने और मिर् करें और यह अद्रक लेसुन और धनिया पत्ता और मेर्स के हम काट के लिए लिए टासे जल्दी पिछ जाए और नंवक डाले थें सवाद की अजनुसा कि इन नमक थोड़ा सा मार कटोरी में चिपक गला ते वैसे पाइन ही भी छटनी में पानी डाले काो शैकता है तो थोड़ा सा में कटोरी में पाइन डाले पी हम आधा जाए डाला के चटनी के बढ़िया से पिस ले का। अई चट्णी के एक दम तयार हो गई लिए एकहेभी हम लोगोंखे काटोरी में निकाल लियो के और य advice... मिक्सली में हम लोग tęच लगा लिया खेर अंगे पाइँ द नालके दो और अब से-चट्णी में तड़का लंगाले दुनू चट्टी में तैंड ही ये दोनों चटनी के हम एक साइट में रख देते हैं और चले थे हम तड़का के त्यारी करते हैं तो ग्यास कर ले थे हम चालू और ये पर रख देते हैं फ्राय पेन आप तड़का पेन भी रख सकी लाँ या फिर कड़्ची में भी तड़का दे सकी लाँ आमरे पास फ्राइपेन न तड़का देते हैं इमें दू चमच के करीब हम तेल डाले लें और जैसे ही तेल गर्म हो जाए तेल अच्छा गर्म होखे चाहिए तड़का देबे के समय इमें डाल लेव सर्सो जेके राई भी बोले जाला और सर्सो इदम बढ़ियां चटकी के च चाहिए सर्सो कच्ची न रहे चाहिए सर्सो कच्ची रही तर चटनी को स्वात कराब हो जाए तो इस अच्छों हम लोगा चटक गए लिए अब इमें हम डाल ले दू लाल मिर्ज तोड़के और यह करीपत्ता है जैके मीठी नेम के पत्ती भी बोले जाला और यह लगल चन चटनी एक दम तयार हो गए लिए अब ऐसे हम लोग तड़का लगा ले वेके नार्यल की चटनी में यह प्रिसे कर लेता हैं हम गया सोन और या आर रख लेता हैं फ्राए पें और यह निर्खर 같은데 का से किनारेल में पहले सीतेलना तो चमुझ सोट यह थोड़ा थोड़ा कम इस्तेमाल करे लिया और इमें भी जैसे तेल गरम भैल इमें डाल दे थे राई लेकि तेल बहुत अच्छा गर्म है राई तुरंट चटक गई सरसों के चटक तेई अब इमें डाल देवे के लाल मिर्च यहाँ पर दो लाल मिर्च हम तुकडा तोड़के डाल दे ले लें और फिर एक करी पत्ता मिठी निम का पत्ती और अब नारेल के चटनी में हम तड़का लगा ले थें इदूनू चटनी हमार तयार है इदूनू चटनी इटली और ढोसा के साथ खेले में बहुते बढ़िया लगे और अन्य चीज के साथ भी हम लोग खा सकीला जैसे चावल रोटी पराठा कूरी तो यह बहुते बढ़िया चटनी आप भी अपने घर पे जरू ट्राय करें और यदि हमारे रेसिपी आप लोगन के पसंद आऊ थे है तो प्लीज हमरे चानल के लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें वीडियो पुरान तक देखें आप बहुत बहुत धन्यवान मिला थे फिर अगली रेसिपी के साथ सब तक के लिए नमस्कार